दोस्तों मैं आपके जानकारी के लिए बता दूं कि वाराणसी से बिहार के भभुआ ज़िले का जो डिस्टेंस है वह लगभग नब्बे किलोमीटर है। और भभुआ मार्केट आप देख सकते हैं, मैं आपको भभुआ मार्केट का नज़ारा अपने वीडियो के माध्यम से दिखा रहा हूं। आप देख सकते हैं बगल में पुलिस अधीक्षक आवास है कैमूर भभुआ। और यहाँ से देखा जाए तो फिर बिहार के भभुआ से वाराणसी का जो डिस्टेंस होगा वो भी नब्बे किलोमीटर ही होगा। और इधर देख सकते हैं बिहार भभुआ का अनुमंडल कार्यालय है। और इधर आप देख सकते हैं मंडल कारा भभुआ कैमूर। एक बार आप सभी बिहार के भभुआ ज़िले का अवलोकन कर सकते हैं। मैं आ चुका हूँ बिहार में और बिहार के नज़ारे आप सभी को दिखा रहा हूँ। काफ़ी अच्छा रोड भी दिख रहा है यहाँ पे और बीच में आप देख सकते हैं डिवाइडर भी है। और ये आप देख सकते हैं जगजीवन स्टेडियम भभुआ कैमूर। ये जो राइट साइड वाला आप रोड देख रहे हैं वह जगजीवन स्टेडियम तक चला जाएगा, जो यहाँ का काफ़ी प्रसिद्ध स्टेडियम है। और इधर आपको खाने पीने के लिए काफ़ी दुकान मिल जाएंगे। लोग कहते हैं बिहार में क्या है, बिहार में बहुत चीज़ है। यदि आप बिहार आए तो आपको बिहार में घूमने के लिए काफ़ी खूबसूरत खूबसूरत जगह मिल जाएंगे। और यहाँ की सबसे प्रसिद्ध जो मंदिर है मुंडेश्वरी देवी धाम, उसका भी वीडियो मेरे चैनल पे अभी आएगी। तो इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करके रखिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिलती रहे। ये मार्केट काफ़ी लंबा है, लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर के रेंज में भभुआ ज़िले का जो मार्केट है वो फैला हुआ है। और दोनों साइड देख सकते हैं दुकानें हैं। और इधर महिला महाविद्यालय है कैमूर का, और नीतीश सरकार का आप देख सकते थे फोटो लगा हुआ था वहाँ पे। वाकई में काफ़ी घूमने में मज़ा आ रहा है बिहार में। मैं भी सोच रहा था बिहार उतना अच्छा नहीं है, फिर भी बिहार आने के बाद मुझे लगा कि नहीं, बिहार काफ़ी अच्छा है, क्योंकि यहाँ की पब्लिक भी काफ़ी अच्छी है। आपको हर बात पे जी जी लगाकर बोलेंगे, आपको काफ़ी आदर व सम्मान देंगे यहाँ आने के बाद।
दोस्तों जो आप सामने चौराहा देख रहे हैं वह एकता चौक है, जो बिहार के भभुआ ज़िले का बहुत ही प्रसिद्ध चौक है। आइए हम इधर का नज़ारा आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये भभुआ ज़िले का चौक है। देख सकते हैं वहाँ पे एक साइन बोर्ड भी ग्रीन कलर का लगा है भभुआ का, देख सकते हैं यहाँ पे। और यहाँ पे भीड़ भाड़ भी काफ़ी है और बीच बीच में डिवाइडरों पर जैसे बनारस में स्ट्रीट लाइटें लगाई गई हैं, वैसे यहाँ भी आपको लाइटें दिख जाएंगी। और देख सकते हैं आप, मैं आपको बिहार के भभुआ ज़िले का खूबसूरत नज़ारा आज दिखा रहा हूँ और आने वाले कुछ दिनों में मैं काफ़ी अच्छी अच्छी वीडियो अपने YouTube channel पे लेके आऊँगा। वैसे बनारस के काफ़ी लोग यहाँ पे दिख रहे हैं, बनारस के भी काफ़ी लोग आए हैं, हमसे मुलाकात भी हुई। मैंने पूछा तो लोग बताए कि जी मैं बनारस से हूँ। वैसे यूपी पैंसठ बनारस की काफ़ी गाड़ियाँ यहाँ बिहार में दिख रही है। और ये देख सकते हैं आप, बीच में डिवाइडरों पर पौधे भी लगाए गए हैं, जिससे इस मार्केट की खूबसूरती और बढ़ जा रही है। और लाइटें आप देख सकते हैं और रोड भी काफ़ी अच्छा है और मौसम काफ़ी अच्छा है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको भभुआ ज़िले का राइड दिखाया जाए। वैसे तो मैं बिहार में पहली बार आया हूँ यहाँ पे। आइए हम यहाँ से मुड़ते हैं वापस, यहाँ से टर्न लेते हैं, राइट साइड चलते हैं। ये जो मार्केट है वह भभुआ ज़िले का सबसे बड़ा व मेन मार्केट है। यहाँ काफ़ी दूर दूर से लोग शॉपिंग करने के लिए आते हैं और यहाँ पे आपको काफ़ी रेस्टोरेंट भी मिल जाएंगे ताकि यहाँ रुक के आप कुछ खा सकें। और सामने एकता चौक है जो कि मैंने पहले ही दिखा दिया। और इधर देख सकते हैं काफ़ी फल के दुकान लगाए गए हैं।
सामने देख सकते हैं एकता चौक पर ही महात्मा गांधी जी की प्रतिमा बनाई गई है, जो कि आप हमारे वीडियो के माध्यम से देख रहे होंगे। और फिर से मैं एक बार वापस उसी रोड पे जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं बिहार पुलिस की गाड़ी भी जा रही है यहाँ पे।